दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहले खबर, बिहार में शिक्षक बहाली का रास्ता साफ, नीतीश सरकार ने हाईकोर्ट में कहा दिव्यांगों को आरक्षण देने को तैयार। जी हां, बिहार में शिक्षक बहाली से जुड़ी इस वक्त की एक बड़ी खबर सामने आ रही है। शिक्षक के नियोजन में दिव्यांगों को आरक्षण देने का रास्ता साफ होने के साथ सब बहाली प्रक्रिया शुरू हो सकती है। नीतीश सरकार ने हाईकोर्ट में कल जवाब देकर कहा कि वह दिव्यांग को चार फीसदी आरक्षण देने को तैयार है। साथ ही आपको बता दें कि बिहार में जल्द एक लाख पच्चीस हजार शिक्षकों की नियुक्ति पर लगी रोक हट सकती है। सरकार ने इसे लेकर प्रक्रिया शुरू कर दी है। इस बात की जानकारी शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने दी है। अगली बड़ी खबर, चमकी बुखार को लेकर सीएम नीतीश ने की बैठक, इलाज का सही व्यवस्था रखने का दिया निर्देश। जी हाँ, चमकी बुखार को लेकर बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने अधिकारियों के साथ बैठक की है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने एक्यूट इंसेफेलाइटिस सिंड्रोम यानी चमकी बुखार से प्रभावित जिलों में प्रोटोकॉल के अनुसार इलाज का सही व्यवस्था बनाए रखने और लोगों को जागरूक करने पर विशेष ध्यान देने का निर्देश दिया है। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से अधिकारियों के साथ बैठक के दौरान मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा कि चमकी बुखार से पीड़ित बच्चों के इलाज की सुदृढ़ व्यवस्था की जाए ताकि बच्चों को इस बीमारी से बचाया जा सके और बीमार होने की स्थिति में समय पर इलाज हो सके। अगली बड़ी खबर, कोरोना से परिजनों की मृत्यु के बाद बच्चों की मदद करेगा दधीचि देहदान समिति, हर माह मिलेंगे पाँच सौ रुपये। जी हाँ, पूर्व उप मुख्यमंत्री सांसद तथा दधीचि देहदान समिति के संरक्षक सुशील कुमार मोदी व समिति के महासचिव पद्मश्री विमल जैन ने बताया कि जिन परिवार के कमाने वाले सदस्यों की मृत्यु कोरोना से हो गई है, उनके बच्चों की शिक्षा और भरण पोषण के लिए समिति प्रति माह पाँच सौ पाँच सौ रुपये की मदद की व्यवस्था करेगी। ऐसे एक हजार बच्चों की मदद के लिए समिति पाँच सौ दानदाता परिवारों को तैयार करेगी, जो बच्चों को मदद के लिए सालाना बारह हजार रुपये का खर्च वहन करे। साथ ही उन्होंने कहा कि कोरोना जैसे भीषण महामारी में जो व्यक्ति या परिवार सुरक्षित है, वे अपने को सौभाग्य वाले समझे और पीड़ित परिवारों के बच्चों की मदद के लिए आगे आए। अगली बड़ी खबर, जन्म और मृत्यु प्रमाण पत्र के लिए पटना नगर निगम ने बदली व्यवस्था, अब एक जून से लागू होगा यह नियम। जी हाँ, पटना नगर निगम की तरफ से जारी किए जाने वाले जन्म और मृत्यु प्रमाण पत्र को लेकर व्यवस्था अब एक जून के बाद बदल जाएगी। मौजूदा व्यवस्था से अलग एक जून से निगम अंचल कार्यालय में ही उप निबंधन के जन्म और मृत्यु प्रमाण पत्र जारी होंगे। इस संबंध में नगर आयुक्त हिमांशु शर्मा ने आदेश जारी कर दिया है। निगम के हर अंचल कार्यालय के कार्यपालक पदाधिकारी को उप निबंधक नियुक्त किया गया है। नए जन्म और मृत्यु प्रमाण पत्र के लिए अब निगम के रजिस्ट्रार के हस्ताक्षर की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। साथ ही आपको बता दें कि ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तरीके से दिए गए जन्म और मृत्यु प्रमाण पत्र के लिए आवेदन का निपटारा अंचल कार्यालय से होगा। अगर नया जन्म और मृत्यु प्रमाण पत्र जारी करने में देरी हुई तो इसके लिए उपनिबंधक ही जिम्मेदार माने जाएंगे। सामान्य स्थिति में दो से तीन दिन का समय लगता है, जिसमें एक दिन का वक्त संबंधित अंचल से हस्ताक्षर करने के लिए मुख्यालय जाने में चला जाता था। अब यह समय बचेगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पटना नगर निगम के इस नए फैसले के बाद अब लोगों को एक से दो दिन में ही जन्म और मृत्यु प्रमाण पत्र मिल जाएगा। अगली बड़ी खबर, यास तूफान को लेकर पटना में बना कंट्रोल रूम। जी हाँ, चक्रवर्ती तूफान यास को लेकर पटना में पड़ने वाले असर को देखते हुए कंट्रोल रूम बनाया गया है। पटना के डीएम डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह ने जिला कंट्रोल रूम की व्यवस्था की है, जो हर दिन 24 घंटे कार्यरत रहेगा। इस कंट्रोल रूम में तीन पायलों में अधिकारियों और अन्य कर्मियों की प्रतिनियुक्ति की गई है। कोई भी व्यक्ति जिला कंट्रोल रूम में इन नंबर पर संपर्क कर मदद मांग सकता है। इसके लिए कई नंबर जारी किए गए हैं, जो नंबर है जीरो छह से बारह बाईस एक सौ अंठानवे दस, दूसरा है जीरो छः सौ बारह बाईस उन्नीस दो सौ चौंतीस, अगला है जीरो छः सौ बारह बाईस उन्नीस एक सौ निन्यानवे। पटना के जिला अधिकारी ने आम लोगों से अपील की है कि अनावश्यक बिना कोई जरूरी काम के घर से बाहर नहीं निकले तथा सजग एवं सतर्क रहे। अगली बड़ी खबर, पटना हाईकोर्ट का नीतीश सरकार को आदेश, लॉकडाउन के नाम पर पुलिस की बर्बरता हो बंद। जी हां, पटना हाईकोर्ट बिहार में कोरोना वायरस की रोकथाम को लेकर किए जा रहे कार्यों की मॉनिटरिंग कर रही है। इसी कड़ी में मुख्य न्यायाधीश संजय करोल और न्यायमूर्ति एस कुमार की खंडपीठ ने कोरोना से संबंधित याचिकाओं की सुनवाई की। कोर्ट ने राज्य सरकार को आदेश दिया है कि लॉकडाउन के नाम पर हो रही पुलिस की बर्बरता को रोका जाए, गांव के लोगों को ही उन्हीं की भाषा में कोरोना रोकथाम के उपाय की सूचना दी जाए। आपको बता दें कि कोर्ट ने सरकार को कई आदेश दिए हैं, जिनमें लॉकडाउन के नाम पर यदि पुलिस बर्बरता करती है तो उस पर तुरंत रोक लगाई जाए। कोरोना वायरस के रोगी या देखभाल करने वालों से अगर दुर्व्यवहार किया जाता है तो उस पर तुरंत कार्रवाई की जाए। गांव के लोगों को उन्हीं की भाषा में कोरोना रोकथाम के उपाय की सूचना दी जाए। कोरोना सेंटर में काम करने के इच्छुक युवाओं के लिए ट्रेनिंग प्रोग्राम चलाया जाए। इसके अलावा हाईकोर्ट ने बिहाटा के कोरोना अस्पताल की सुविधाओं और उनकी कमियों के बारे में जानकारी मांगी है। अब दो जून को इस मामले की अगली सुनवाई होगी। अगली बड़ी खबर, कोविड 19 से मरने वालों के आश्रितों को मिलेगा चार लाख का अनुदान। पटना जिला प्रशासन ने जारी किया व्हाट्सएप नंबर, ऐसे करें अप्लाई। जी हाँ, कोविड 19 के संक्रमण से मृत व्यक्तियों के आश्रितों को मुख्यमंत्री राहत कोष से चार लाख अनुग्रह अनुदान भुगतान करने का प्रावधान है। अनुग्रह अनुदान के लिए विभिन्न माध्यमों से आवेदन प्राप्त हो रहे हैं।
एवं दूरभाष पर भी लोगों के द्वारा पूछताछ की जा रही है। ऐसी स्थिति में लोग की सुविधा हेतु जिला प्रशासन द्वारा नियंत्रण कक्ष का दूरभाष नंबर जीरो छः से बारह बाईस उन्नीस शून्य नौ शून्य तथा व्हाट्सएप नंबर चौरानबे तीस चौबीस पैंतालीस उनसठ परिचालित किया गया है। इस नंबर पर या व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क करने वालों का विविध प्रपत्र में निम्न सूचनाएं प्राप्त करने का निर्देश दिया गया है, जिसमें मृतक का नाम, पूर्ण पता, कोविड 19 पॉजिटिव होने की तिथि एवं रिपोर्ट, मृत्यु की तिथि, आश्रित का नाम एवं संबंध मोबाइल नंबर मांगा जा रहा है। आप इस वीडियो को शेयर करके उन तक जरूर पहुंचाएं जिन्हें इनकी जरूरत है। अगली बड़ी खबर, बिहार में घट रही है संक्रमण दर, आज मिले 2603 नए कोरोना संक्रमित, पटना में सबसे ज्यादा मरीज। जी हाँ, बिहार में कोरोना के संक्रमण को लेकर राहत भरी खबर है। राज्य में कोरोना की दूसरी लहर के दौरान 48 दिनों के बाद कोरोना के संक्रमण की दर दो फीसदी नीचे आ गई है। राज्य में पिछले 24 घंटे में 2603 नए संक्रमित मिले हैं, जबकि एक लाख इकतीस हजार नौ सौ सोलह सैंपल की कोरोना जांच की गई है। राज्य में कोरोना संक्रमण दर एक दशमलव संतानवे फीसदी हो गई है। साथ ही आपको बता दें कि पटना में सर्वाधिक 316 नए कोरोना संक्रमित मरीज की पहचान की गई है। पटना सहित 9 जिलों में कोरोना के 100 से अधिक नए संक्रमित मिले हैं। बेगूसराय में एक सौ उनासी, दरभंगा में 117, मुजफ्फरपुर में एक सौ सैंतीस, नालंदा में 170, पूर्णिया में 115, समस्तीपुर में 123, सुपौल में 107 और वैशाली में 117 नए कोरोना संक्रमित की पहचान हुई है। अगली बड़ी खबर, कोरोना से जंग में एक करोड़ से अधिक बिहार वासियों ने लगाया टीका, विशेष विमान से मंगाए जा रहे हैं वैक्सीन के खेप। जी हाँ, बिहार में कोरोना के दूसरी लहर की जद में आने के बाद अब वायरस से जंग जीतने की ओर बढ़ रहा है। इस दौरान सरकार प्रदेश में कोरोना वैक्सीन का टीका युद्ध स्तर पर लगाने में जुटी हुई है। कोरोना महामारी के खिलाफ राज्य में टीकाकरण अभियान जोर शोर से चल रहा है। सूबे में टीकाकरण का आंकड़ा अब एक करोड़ के पार जा चुका है। गौरतलब है कि बिहार में 16 जनवरी से कोरोना टीकाकरण अभियान की शुरुआत की गई थी, यानी अब तक एक सौ उनतीस दिनों के अंदर राज्य में एक करोड़ से अधिक लोगों को कोरोना का टीका दिया जा चुका है। तो वही अगली बड़ी खबर, 20 करोड़ से अधिक लोगों को कोविड टीका लगाने वाला दुनिया का दूसरा देश बना भारत। जी हाँ, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा कि अमेरिका के बाद भारत कोविड 19 टीकों की 20 करोड़ से अधिक खुराक लगाने वाला दुनिया का दूसरा देश बन गया है। मंत्रालय ने बताया कि भारत ने 130 दिन में यह टीकाकरण पूरा किया है, वहीं अमेरिका ने 124 दिन में इतने लोगों को टीका लगाया है। स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया कि उपलब्ध आंकड़ों के अनुसार टीकाकरण अभियान के 130वें दिन 20 करोड़ से अधिक लोगों का टीकाकरण हो चुका है। इनमें पंद्रह करोड़ इकहत्तर लाख उनचास हजार पाँच सौ तिरानवे लोगों को टीके की पहली खुराक और चार करोड़ पैंतीस लाख बारह हजार आठ सौ तिरसठ को दूसरी खुराक लग चुकी है।
अगली बड़ी खबर, बीपीएससी चौसठवीं के अभ्यर्थियों का होगा इंतजार खत्म, रिजल्ट की तारीख का ऐलान। जी हाँ, बिहार लोक सेवा आयोजन की चौसठवीं संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा के अंतिम परिणाम जल्द आ सकते हैं। आयोग की तरफ से दी गई सूचना की माने तो परिणाम अगले जून माह के पहले सप्ताह में जारी किए जा सकते हैं। ज्ञात होगा बीपीएससी ने इंटरनेट व सोशल मीडिया पर परिणाम जारी होने में हो रही विलंब को लेकर उठ रहे सवाल के बाद अपनी बात कही है। आयोग के एग्जाम कंट्रोलर के अनुसार परीक्षा फल तैयार करने की प्रक्रिया तेज है। लॉकडाउन के कारण परेशानी हुई है। आयोग के कई अधिकारी व कर्मी भी कोरोना के चपेट में आ गए थे। बता दें कि नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने भी अपने ट्विटर हैंडल से चौसठवीं परिणाम को लेकर कहा था कि तीन साल में चौसठवीं बीपीएससी का पीटी, मेंस व इंटरव्यू पूरा किया। इंटरव्यू फरवरी में ही पूरा हो चुका है, लेकिन अंतिम परिणाम अभी तक प्रकाशित नहीं किया गया है। अगली बड़ी खबर, बिहार से जा रहे हैं डीआईजी मनु महाराज। सरकार ने तीन आईपीएस को केंद्रीय प्रतिनियुक्ति पर जाने की दी सहमति। जी हां, बिहार सरकार ने राज्य के तीन आईपीएस अफसरों को केंद्रीय प्रतिनियुक्ति पर जाने की सहमति दे दी है। इनमें बीएमपी के डीजी आरएस भट्टी, एडीजे कुंदन कृष्णन और सारण के डीआईजी मनु महाराज का नाम शामिल है। उन्नीस सौ चौरानवे बैच के अधिकारी कुंदन कृष्णन राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद सचिवालय में संयुक्त सचिव बनाए गए हैं। तीन साल के लिए उनकी प्रतिनियुक्ति की गई है। आईपीएस अफसर कुंदन कृष्णन बिहार में कई महत्वपूर्ण पदों पर रहे हैं। पटना के एसएसपी के अलावा वह जोनल आईजी पटना भी रहे हैं। यह सूचना बिहार सरकार की ओर से जारी की गई है, लेकिन मनु महाराज और आईपीएस आरएस भट्टी को लेकर फिलहाल कोई आधिकारिक जानकारी नहीं मिली है। अगली बड़ी खबर, तीन जुलाई को आयोजित होने वाली जेई एडवांस स्थगित, संशोधित तारीख की जल्द होगी घोषणा। जी हां, आईआईटी खड़गपुर ने देश भर में बिगड़ती कोविड 19 स्थिति को देखते हुए प्रवेश परीक्षा यानी जेई एडवांस 2021 को स्थगित कर दिया है। परीक्षा 3 जुलाई 2021 के लिए निर्धारित की गई थी। ऑफिशियल नोटिस में लिखा गया है कि कोविड 19 के कारण मौजूदा महामारी की स्थिति को ध्यान में रखते हुए जेई एडवांस 2021 जो 3 जुलाई 2021 को आयोजित होने वाली थी, वह स्थगित कर दी गई है। परीक्षा की संशोधित तिथि की घोषणा उचित समय पर की जाएगी। अगले बड़े खबर, ठगों ने स्वास्थ्य विभाग की फर्जी वेबसाइट बनाकर निकाली भर्ती, ऐसे सामने आया मामला। बिहार में सरकारी नौकरी के नाम पर आए दिन ठगी और घोटाले के मामले सामने आते रहे हैं। फर्जीवाड़ा तो ताजा मामला पटना से सामने आया है। इस बार एमबीबीएस डॉक्टर इसका शिकार बने हैं। ठगों ने बिहार राज्य स्वास्थ्य समिति के नाम से सैकड़ों पदों पर वैकेंसी निकाली थी। जब डॉक्टर इंटरव्यू देने पहुंचे तो इसका खुलासा हुआ है। ठगों ने कल यानी 26 मई को सभी अभ्यर्थियों को 11 बजे पटना के आयुर्वेदिक कॉलेज में इंटरव्यू के लिए बुलाया था।
सुबह जब बड़ी संख्या में अभ्यर्थी डॉक्टर इंटरव्यू के लिए पहुंचे तो उन्हें पता चला कि ये वैकेंसी फर्जी है। राज्य स्वास्थ्य समिति ने ऐसी कोई वैकेंसी नहीं निकाली है। ऐसे में पटना के आयुर्वेदिक कॉलेज के गेट पर राज्य स्वास्थ्य समिति ने सूचना चिपका दी है, जिसमें लिखा है कि यह वैकेंसी पूरी तरह से फर्जी है और राज्य स्वास्थ्य विभाग ने ऐसी कोई वैकेंसी नहीं निकाली है। फर्जी वेबसाइट पर चिकित्सा पदाधिकारी, डेंटल डॉक्टर, एनास्थेसिया सफाई कर्मचारी और चपरासी के पद पर वैकेंसी निकाली गई थी। इंटरव्यू के लिए सभी अभ्यर्थियों से चौबीस सौ रुपये मांगे गए थे। अभ्यर्थियों ने सरकार से इस मामले के आरोपियों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई करने की मांग की है ताकि अगला बार कोई इसका शिकार ना हो। और अंत की बड़ी खबर, तीन विषयों के अंक को आधार बनाकर सीबीएसई देगी अतिरिक्त सब्जेक्ट में नंबर, जाने दसवीं के रिजल्ट को लेकर तैयार फॉर्मूला। जी हाँ, सीबीएसई ने दसवीं के रिजल्ट में अतिरिक्त विषयों के अंक का फॉर्मूला तैयार कर लिया है। अब तीन मुख्य विषयों में हासिल अंक के हिसाब से ही अतिरिक्त विषयों के अंक निर्धारित किए जाएंगे। मुख्य विषयों में गणित, विज्ञान और सामाजिक विज्ञान में हासिल किए गए अंकों के आधार पर ही बोर्ड अब अतिरिक्त अंक देगी। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार जिन छात्रों ने दसवीं में अतिरिक्त विषय लिया है उनके नंबर अब मुख्य विषयों में शामिल गणित, विज्ञान और सामाजिक विज्ञान में आए अंक ही तय करेंगे। बोर्ड ने सभी स्कूल को इस बारे में निर्देश जारी कर दिया है। बता दें कि बोर्ड ने दसवीं के छात्रों को सात विषय लेने का विकल्प दिया था, जिसमें मुख्य पांच विषय शामिल थे, जबकि दो अतिरिक्त विषय लेने का भी प्रावधान था। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि क्या सीबीएसई बारहवीं की परीक्षा इस कोरोना काल में होनी चाहिए या नहीं। इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।